नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोगों को मोटा होने का रामबाण सिरप लेकर आए हैं, क्योंकि आजकल आप लोग देख रहे हैं जो आपका सेहत है बिल्कुल कमज़ोर होता चला जा रहा है और आप अधिकांश दुबले पतले कमज़ोर होते चले जा रहे हैं। तो ऐसे स्थिति में दोस्तों आज हम आप लोगों को Cypwall plus syrup लेकर आए हैं। देख लीजिए, यह जो सिरप है मात्र 200 सौ एम एल का है और इसकी प्राइस जो है एक सौ चार रुपये है। आप आसानी से यह सिरप भारत के हर मेडिकल स्टोर पर ख़रीद सकते हैं, कहीं भी बड़े मेडिकल स्टोर से आप ख़रीद सकते हैं। ख़रीदने के बाद आपको यह सिरप कब और कैसे सेवन करना है, तो चलिए आज हम आप लोगों को इस सिरप की संपूर्ण जानकारी बताते हैं। बताने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी को प्रेस ज़रूर करें ताकि कोई भी नए वीडियो हम अपडेट करें आपको तुरंत उसका नोटिफिकेशन प्राप्त हो। तो दोस्तों आपको यह सिरप खरीद लेना है, Cypwall plus syrup को खरीद लेना है। दोस्तों आपको ख़रीदने के बाद यह सिरप किन किन समस्याओं में सेवन करना है, कब करना है, कितना करना है, कितने दिनों तक करना है। तो दोस्तों अगर आपके शरीर में भूख नहीं लगती है या आपका वज़न कम होता चला जा रहा है और आपका वज़न नहीं बढ़ता है, केवल घटता है, और दोस्तों इसके अतिरिक्त अगर आप दुबले पतले कमज़ोर होते चले जा रहे हैं तो ऐसे स्थिति में आपको यह सिरप सेवन करना है, क्योंकि आजकल आप लोग देख रहे हैं अगर आपके शरीर में कोई भी बीमारी जन्म लेती है तो केवल कमज़ोरी के कारण ही जन्म लेती है। तो ऐसे स्थिति में अगर आप इस सिरप को रोज़ाना दो ढक्कन, दोस्तों यह जो ढक्कन है मात्र पाँच एम एल का है और इस ढक्कन से आपको दो ढक्कन यानी कि दस एम एल सुबह और दस एम एल शाम को भोजन के बाद सेवन करना है। दोस्तों भोजन के तीस मिनट बाद आपको रोज़ाना सुबह और शाम सेवन करना है। अगर आप लगातार इस सिरप को एक महीने सेवन करते हैं तो आपके शरीर में जो कमजोरी रहेगी वह दूर हो जाएगी और जो आप दुबले पतले कमज़ोर रहेंगे वह भी समस्या दूर हो जाएगी और आपका वज़न भी तेज़ी से बढ़ने लगेगा। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों चाहे तो आप इस सिरप को तीन महीने तक सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो दोस्तों, अगर आपके मन में इस सिरप के रिलेटेड कोई भी प्रश्न उठता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हम आपके कमेंट का जवाब देंगे। तो दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि हम आपके लिए रोज़ाना हेल्थ से रिलेटेड वीडियो लेकर आते रहते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।